दोस्तों, इस समय पेगासस स्पाईवेयर काफ़ी चर्चा में है। आप जानते होंगे कि पेगासस स्पाईवेयर जो है एक, एक जासूसी स्पाईवेयर है जो मोबाइल के माध्यम से किया जाता है और इजराइल के एनएसओ ग्रुप के द्वारा इसको बनाया गया है। और एनजीओज़, काफ़ी एनजीओज़ का बीच में दावा रहा है कि सरकार जो है वो पत्रकारों को, नेताओं और एक्टिविस्ट की जासूसी के लिए इस स्पाईवेयर का प्रयोग करती रही है, ऐसा दावा उनका रहा है। और सुप्रीम कोर्ट में भी इससे जुड़ी याचिकाओं पर सुनवाई चल रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि संसद की कार्रवाई भी स्पाईवेयर, पेगासस स्पाईवेयर और कृषि कानूनों को लेकर काफ़ी समय से जो है स्थगित होती रही है। रक्षा मंत्रालय ने कल सोमवार को राज्यसभा में कहा है कि उसका, उन्होंने इजराइल के इस पेगासस स्पाईवेयर के साथ कोई लेन देन नहीं किया है। दूसरी खबर, खबर हम देखें जो काम की है exam exam point of view से कि इलेक्ट्रिक वाहनों के आयात शुल्कों को घटाकर 40% करने की योजना बना रही है सरकार, ऐसा रिपोर्ट में कहा गया है। राइटर्स के अनुसार जो इलेक्ट्रिक कारें हैं, क्योंकि अब इलेक्ट्रिक कारों का ही ज़माना है, क्योंकि क्या है इसमें जो है पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं होता है, तो सरकार इसको प्रमोट कर रही है, बढ़ावा दे रही है। तो जो चालीस हज़ार डॉलर से कम कीमतों के इलेक्ट्रिक वाहन हैं उनमें आयात शुल्क को साठ परसेंट से घटाकर चालीस परसेंट करना और जो चालीस हज़ार डॉलर से अधिक के जो हैं वाहन हैं उनमें सौ परसेंट से घटाकर साठ परसेंट करने का प्लान बन रहा है, ताकि इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रमोट किया जा सके, क्योंकि इनका डायरेक्टली संबंध जो है वो पॉल्यूशन से होगा। सीधी सी बात है, डीजल और पेट्रोल वाहन कम चलेंगे तो पॉल्यूशन कम होगा। जो एनजीओ है वो भी यूएन समर्थित एनजीओ है, IPCC, intergovernmental intergovernmental panel on climate change. आपको पता होना चाहिए आईपीसीसी क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो आईपीसीसी है यूएन समर्थित जो है एनजीओ है, फुल फॉर्म है इसका intergovernmental panel on climate change. ये क्लाइमेट को लेके काफ़ी रिसर्च करता रहा है, काफ़ी दावे समय समय पे करते रहे हैं। तो आईपीसीसी का दावा है कि आ, उन्होंने पहले दावा किया था कि 30 साल में जो है वो टेम्परेचर पृथ्वी का 1.5 सेंटीग्रेड बढ़ेगा, लेकिन अब अब उनका अनुमान है कि 10 साल पहले ही, मतलब जो 30 साल में होना था वो अब 20 वर्ष में ही, अगले 20 वर्ष में ही 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ये सब जो है क्लाइमेट चेंज और पॉल्यूशन का असर है। फिर है कि भारत के प्रधानमंत्री ने पहली बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की जो एक विषय पे खुली चर्चा हुई थी, समुद्री सुरक्षा बढ़ाना और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए महत्वपूर्ण, समुद्री सुरक्षा बढ़ाना जो है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए महत्वपूर्ण है, इसकी अध्यक्षता की है, ऐसा पहली बार हुआ है। और इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु आए हैं उन पे हम चर्चा कर लें। इसमें सबसे पहले तो ये बिंदु है कि जो समुद्री व्यापार है, समुद्री सीमा है, ये साझा विरासत है और कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करना पड़ पड़ रहा है इसमें। एक तो समुद्री मार्गों पे जो डकैती आतंकवाद है, इसको लेके सामना करना पड़ रहा है। दूसरा, समुद्री सीमा सीमा को लेकर कई देशों के, के बीच में विवाद चल रहे हैं, ये दूसरी बात हो गई। और तीसरी बात हो गई कि कहीं ना कहीं समुद्री सीमाओं का जो संबंध है जलवायु परिवर्तन और प्राकृतिक आपदाओं से भी लगा रहा है। तो इस उसके कुछ बिंदुओं पे और चर्चा करें। जैसे भारतीय प्रधानमंत्री और अन्य नेताओं ने फिर ये जो है इस पे जो मैं जो विचार विमर्श हुआ उसमें जो सुझाव सामने आए कि वैध समुद्री व्यापार को, वैध समुद्री व्यापार पर जो रोक है वो हटानी चाहिए, क्योंकि सभी देशों की जो समृद्धि है वो समुद्री व्यापार पर ही निर्भर है। तो यदि समुद्री व्यापार ओपन रहेगा, खुला रहेगा, उसमें प्रतिबंध कम रहेंगे, तो सभी देशों का के बीच में व्यापार बढ़ेगा और सभी देश जो है समृद्धि की ओर अग्रसर होंगे। दूसरी बात, समुद्री विवाद संबंधी जो हैं भिन्न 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 देशों में जो समुद्री विवाद हैं उनका समाधान जो है शांतिपूर्वक किया जाना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के नियमों के जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है उनके अनुरूप किया जाना चाहिए। उससे क्या होगा, विश्व में शांति और स्थिरता का माहौल बनेगा। साथ ही जो प्राकृतिक आपदाएँ और जो गैर सरकारी तत्व मतलब के द्वारा समुद्री खतरों खतरे जो उत्पन्न किए जा रहे हैं उनका भी सभी देशों को मिलकर सामना करना चाहिए। अब हम समुद्र को लेकर जलवायु की बात करें कि जलवायु परिवर्तन पे क्या प्रभाव पड़ रहा है समुद्र समुद्री समुद्रों से, तो आपको पता है कि समुद्रों में प्लास्टिक और तेल बिखराव, जिसको हम ऑयल स्पिल्स बोलते हैं, प्लास्टिक और ऑयल स्पिल्स ये जो हैं प्रदूषण फैलाने वाले मुख्य तत्व हैं। साथ ही ओवर फिशिंग भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो इन सभी चीज़ों को कम करके हम समुद्री पर्यावरण की रक्षा कर सकते हैं और साथ ही समुद्री व्यापार बढ़ेगा। और इसके लिए कुछ ढांचागत बुनियादी ढांचे की आवश्यकता है, इसको भी सभी राष्ट्रों को मिलकर इस दिशा में कार्य करना चाहिए। एक महत्वपूर्ण और न्यूज़ है कि आपको पता है कि जम्मू कश्मीर को अलग अलग किया गया। जम्मू कश्मीर जो है राज्य का दर्जा मिला और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बनाया गया, केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो अभी जो है राज्यसभा में लद्दाख में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित करने को मंजूरी दे दी गई है और इस विश्वविद्यालय का नाम रहेगा सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय। उससे क्या होगा कि वहाँ पर शिक्षा के क्षेत्र में एक नवीन क्रांति होगी, गुणवत्ता आएगी, लोग आसानी से वहाँ पे पढ़ लिख सकेंगे और एकीकरण की भावना भी आएगी। चूँकि अब लद्दाख में ये केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित होगा तो एकीकरण की भावना आएगी, भावनात्मक एकीकरण होगा। ये सारी चीज़ें महत्वपूर्ण रहेंगी।